नमस्कार दोस्तों, home kitchen with Sampa blog में आपको स्वागत करती हूँ। आइए शुरू करते हैं आज की हमारी नाश्ता। तो सुबह हो चुके हैं, आठ बज चुके हैं दोस्तों। मैं आ चुकी हूँ रसोई में और मैंने कुकर में रख दिए आलू। तीन से चार मतलब विसल लगा लेंगे, गैस की फ्लेम धीमी करते हैं और आइए चलते हैं थोड़ा हम छत पे। तो देखिए दोस्तों, आठ बज चुके हैं, एक भी चिड़िया दिखाई नहीं दे रहे हैं। बहुत चारों तरफ मतलब ओस है, बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन बीच बीच में ठंडी हवा चल रही है। तो यहाँ पे तो मतलब तीन चार दिन से बिल्कुल भी धूप नहीं निकले। अगर निकल रहे हैं फिर भी वही एक डेढ़ घंटा निकलते हैं, बहुत हल्का धूप निकलते हैं, उसके बाद फिर मतलब ओस गिरने लगते हैं। इतना अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं फिर से रसोई में और हमारी साबूदाना अच्छे से भीग चुके हैं। मैं रात में इसको भिगो के रख दी थी, जैसे एक कप साबूदाना में एक कप पानी डाल के मैंने इसको रख दिया था। तो ऐसे हमारी साबूदाना बहुत अच्छे से भीग चुके हैं और मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता, अदरक और थोड़ा सा हरी मिर्च। इधर हमारी आलू भी बॉयल हो चुके हैं, सात से आठ आलू हमने ले लिए और मतलब जितनी ज़रूरत है उतने हम ले लेंगे। और इधर हमने देखिए रख दिए आलू, हरे धनिया की पत्ता और थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा हमारी हरी मिर्ची और रख देंगे चटपटा बनाने के लिए हमारी चाट मसाला दो चम्मच के आसपास। अब रख देंगे इसमें थोड़ा सा कुटी हुई हमारी मतलब धनिया पाउडर। इसके बाद आप जीरा पाउडर भी रख सकते हो। तो अब डाल रही हूँ इसमें हम स्पाइसी के लिए रेड चिली पाउडर। तो स्पाइसी के हिसाब से आप डालिएगा, आपको जितनी तीखा चाहिए। आप डाल देंगे इसमें थोड़ा सा गोल मिर्ची पाउडर। सारी चीज़ों को हमने डाल दिए और स्वाद के अनुसार हम नमक भी डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा एक डो बना लेंगे। तो देखिए जैसे कि बड़ा मतलब बन जाए, तो दोनों हाथों की मदद से हम बना लेंगे एक बड़ा। तो देखिए ऐसे बना लेंगे दोनों हाथ, दोनों हाथों की मदद से और झटपट हमारी ठंडे की सुबह सुबह बन जाएँगे हमारी ब्रेकफास्ट sabudana ki bada, जो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। इसके संग आप मूंगफली की दाना ऐड कर सकते हो या मटर दाना ऐड कर सकते हो। फिलहाल मैंने कोई भी चीज़ ऐड नहीं की है। मटर दाना हमारी मतलब बेटियाँ थोड़ा कम पसंद करते हैं और मूंगफली के दाना मेरे पास था नहीं। सुबह हो या शाम, कोई भी टाइम इस नाश्ता को आप बना सकते हो, बहुत झटपट बन जाते हैं दोस्तों और कोई भी व्रत में भी आप बना सकते हो। तो ठंडी और ज़्यादा दिन है नहीं है, संक्रांत के बाद ठंडियाँ थोड़ा हल्का होने लगते हैं, फिर धीरे धीरे ठंडी हमें अलविदा कहने लगते हैं एक साल के लिए। जब तक ठंडी है गरम गरम नाश्ता बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। तब तक के लिए मैं अलविदा लेती हूँ आप सबसे। बाय बाय, श्री राधे एंड जय श्री कृष्ण।